हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? Fantasy talent hub YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। इस वीडियो में हम कवर करेंगे आज के दिन के पहले टी टेन मैच को, और जो कि खेला जाएगा एफटी और जेआईबी के बीच में। पूरी इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करेंगे, प्लेयर्स कौन से बेहतर हैं ये देखेंगे, कौन सा प्लेयर आपको ज़रूरी है इसके बारे में बात करेंगे, और दोस्तों साथ ही एक विनिंग कॉम्बिनेशन तैयार करेंगे। मैच कम कवर करेंगे लेकिन सारे विनिंग मैचेस कवर हम करने वाले हैं, तो दोस्तों बने रहिएगा हमारे साथ में। अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन पर प्रेस करना मत भूलिएगा। और इंडिया और वेस्ट इंडीज़ का जो तीसरा ओडीआई मैच है उसका वीडियो हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो अभी चैनल पर जाकर आप देख सकते हैं। और दोस्तों अगर आप Telegram पर नहीं हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो आपको पहला लिंक मिलेगा इस पर क्लिक करके आप हमें Telegram पर ज्वाइन कर सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, आप लोगों का एक एक लाइक हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब बात करते हैं इस मैच के बारे में। दोस्तों ये जो मैच है खेला जाएगा रोमा क्रिकेट ग्राउंड में। 50 मैचेस हो चुके हैं जिनमें से 25 बार पहले बैटिंग करने वाली टीम ने मैच को विन किया है। एवरेज स्कोर पहली पारी का लगभग 108 है तो दूसरी पारी का लगभग 104 के आसपास है। अब दोस्तों नॉर्मली टी टेन मैचेस में होता क्या है कि जो टीम ज़्यादा स्ट्रांग है उसके जीतने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। अब चाहे वो पहले बैटिंग करे चाहे सेकंड बैटिंग करे, तो हमारा यहाँ पर फोकस होगा ये देखना कि कौन सी टीम ज़्यादा बेहतर है, कौन सी टीम ज़्यादा स्ट्रांग है। अब बात करते हैं दोनों टीमों के हेड टू हेड परफॉर्मेंस के बारे में। कौन से ऐसे प्लेयर हैं जो पहले भी जब आमने सामने हुए तो अच्छा कर रहे थे। तो यहाँ पर आप देखेंगे JIB ने 108 का स्कोर किया था, FT ने किया था 70 रनों पर ऑल आउट, टीम विन नहीं कर पाई और JIB ने बड़ी आसानी से इस मैच को विन किया। यहाँ पे हसनत अहमद ने चौवन का स्कोर किया था। इसके बाद मोहम्मद रिजवान मोहुद्दीन ने 28 का स्कोर किया, जनाका वास ने तीन विकेट निकाले थे, हसन अली का एक विकेट था और रुखसार अहमद का एक विकेट था। इनमें से ऐसे प्लेयर जो हर बार स्कोर करते हैं उनके नाम भी आपको बता दूं, उसमें एक नाम आपको मिलेगा हसन अली का, एक नाम आपको मिलेगा रुखसार अहमद, जनाका वास और हसनत अहमद। ये जो चारों प्लेयर हैं ये आपको मैक्सिमम मैचेस में स्कोर करते हुए दिख जाते हैं, चाहे वो किसी भी टीम के खिलाफ हो। दूसरी तरफ नकवी ने चौंतीस का स्कोर किया, अब्बास ने बारह का स्कोर किया, शरीफ ने तीन विकेट निकाले, अब्बास के दो विकेट भी थे और चीमा ने एक विकेट निकाला। फिर इसके नीचे जो मैच हुआ यहाँ पर शाहरुख नवाज ने छत्तीस का स्कोर किया, हसनत अहमद ने नौ रनों का स्कोर किया, रुखसार अहमद के दो विकेट और हसन अली के दो विकेट। मैंने अभी आपको ऊपर क्या बताया था कि ये दो प्लेयर ऐसे हैं जो आपको हर एक मैच में स्कोर करते हुए दिखेंगे। दूसरी तरफ ए शरीफ जिन्होंने अड़तीस का स्कोर किया, एच जमील ने तेरह रनों का स्कोर किया था, जेड नकवी के बारह थे, हकीम ने चार विकेट निकाले, चीमा का एक विकेट था, एस अब्बास का एक विकेट है, बी हमीद का एक और ए शरीफ ने एक विकेट निकाला। तो यहाँ पर जो आपको कॉमन नाम मिला है उसमें एक नकवी, अब्बास और शरीफ। तो ये जो तीन नाम है ये आपको परफॉर्मेंस करके हुए दिखेंगे बार बार, और साथ में जेड चीमा को भी आउट काउंट करके चलिएगा। फिर इसके पहले जो एक और मैच हुआ वहाँ पर आपको फिर से अहमद का नाम नजर आया बीस रनों के साथ में, शाहरुख नवाज ने दस रनों का स्कोर किया, हसन अहमद के दस थे और रुखसार अहमद ने आठ रनों का स्कोर किया था। दूसरी तरफ नकवी ने सैंतालीस का स्कोर किया, शरीफ ने तीस रनों का स्कोर किया, हकीम ने तीन विकेट, हमीद ने दो विकेट, अब्बास के दो विकेट और ए शरीफ का एक विकेट है। दोस्तों यहाँ पे एक ग्रैंड लीग का प्लेयर आपको बताऊंगा, एक जीएल का प्लेयर, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे जो एस अब्बास है, एस अब्बास का नाम आपको हर एक मैच में नजर आएगा। आप यहाँ पे देखिएगा एस अब्बास यहाँ दो विकेट थे, एस अब्बास का यहाँ एक विकेट था और एस अब्बास ने यहाँ पे फिर से दो विकेट निकाले। और इनका अगर आप सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज देखेंगे तो लगभग अठारह के आसपास रहेगा। तो आप जब जीएल का कॉम्बिनेशन तैयार कर रहे हैं ना तो इन पे खास तौर से नज़र रखिएगा, ये आपको अच्छा करके दे सकते हैं। अब इसके बाद दोस्तों हम बात कर लेते हैं दोनों टीमों के बारे में। यहाँ पर आपने क्या देखा कि एफटी की जो टीम है वो दोस्तों सिर्फ एक मैच हारी थी ये वाला, बाकी बचे हुए दोनों मैचेस में उनकी बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों ने अच्छा परफॉर्मेंस करके दिया था। तो एफटी की टीम अभी देखा जाए तो ज़्यादा मजबूत है। अब शुरुआत हम एफटी से ही करते हैं। दोस्तों जिन लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है वो पहले लाइक कर दो और Telegram पे ज्वाइन करना मत भूलिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, चाहो तो सर्च भी कर सकते हो। सर्च करने के लिए आपको बस इतना करना है कि Telegram ओपन करना, वहाँ कैपिटल में जाके आपको लिखना होगा F T H eight double seven. अब यहाँ पर दोस्तों जो पहला नाम है वो है जैन नकवी का। जैन नकवी इन्होंने पिछले दो मैचेस में दस और छियालीस रनों का स्कोर किया। बैटिंग में लगभग छब्बीस का एवरेज है, तीन बार पचास कर चुके हैं। दोस्तों ये गेंदबाजी करते हैं, ध्यान रखिए गेंदबाजी करते हैं, लेकिन इनसे गेंदबाजी अभी कराई नहीं जा रही है। वैसे देखा जाए तो पच्चीस मैचेस में मात्र नौ ही बार इन्होंने गेंदबाजी की है, लेकिन जब गेंदबाजी की है तब अपने ओवर्स कंप्लीट किए हैं। आप देखेंगे नौ मैचेस में लगभग सोलह ओवर है, मात्र दो ही मैचेस ऐसे निकले होंगे जहां पर एक एक ओवर की गेंदबाजी की और दस विकेट ये निकाल चुके हैं। हालांकि अभी तक एक बार ये ड्रीम टीम में जगह बना चुके हैं। इसके बाद दूसरा नाम है आमिर शरीफ का। आमिर शरीफ दोस्तों बैटिंग में इनका अट्ठाईस का एवरेज है, चार पचास कर चुके हैं और इकतीस और बीस रन ये इनका रिसेंट फॉर्म है, साथ में दोनों मैचेस में विकेट भी हैं और चौंतीस पारियों में तिरसठ ओवर की गेंदबाजी कर चुके हैं, जिसमें चालीस विकेट इनके खाते में शामिल है। ये बंदा कैप्टनसी के लिए ज़रूरी है और आपकी टीम में कंफर्म जगह बनाएगा, साथ में कैप्टन भी रहेगा। नंबर तीन पर है आसिम अली। आसिम अली दोस्तों वाइस कैप्टनसी का काम करेगा। कारण क्या है वो देखिए, पिछले मैच में इकतीस किया, उससे पहले तेरह का स्कोर था, दोनों मैचेस में विकेट भी है और बैटिंग में पंद्रह का एवरेज है, लेकिन अट्ठारह पारियों में उन्नीस विकेट निकाले हैं, दोनों मैचेस में ड्रीम टीम में जगह बनाई है। नंबर चार पर दोस्तों यहाँ से हसन जमील। हसन जमील ने दोनों मैचेस में अच्छी बैटिंग की है, पैंतीस और सोलह रनों का स्कोर किया है और यहाँ अगर देखा जाए तो उन्होंने चौबीस मैचेस में चौदह के एवरेज के साथ में एक सौ निन्यानवे रन किए हुए हैं। हालांकि दोस्तों अब इनकी एक टीम के आप सात से ज़्यादा प्लेयर तो ले नहीं सकते, तो आपको इन्हें ड्रॉप करना पड़ सकता है। इसके बाद अगला नाम है सिकंदर अब्बास का। दोस्तों ये वो प्लेयर है जो आपके जीएल में बहुत बड़ा काम करके दे सकता है, पंटर का काम करेगा, क्योंकि बहुत कम लोग इसे टीम में रख रहे हैं। आप देखें पच्चीस और जीरो का स्कोर किया है, जो कुछ खास नहीं है, जिसके चलते लोग इन्हें टीम में शामिल नहीं कर रहे। और आप इनके देखें तेरह का एवरेज है, चौदह विकेट निकाले हैं, एक बार ड्रीम टीम में जगह बनाई है। इसके बाद अगला नाम है शहजाद का।
जो कि विकेट कीपर हैं, चार और सात रनों की पारी खेली, जो कि बहुत ज़्यादा खास नहीं है। और ओवरऑल 11 पारियों में 60 रनों का स्कोर है, जबकि सामने वाली टीम का विकेट कीपर ज़्यादा बेहतर है, तो अभी हम उसको ही अपनी टीम में जगह देंगे। इन्होंने एक बार ड्रीम टीम में जगह बनाई है, 21 इनका एवरेज पॉइंट है। इसके बाद अगला नाम है शोएब अमजद, कुछ खास किया नहीं, दो पारियों में 14 रनों का स्कोर है, एक बार भी ड्रीम टीम में जगह नहीं बनी। फिर बिलाल हमीद हैं, इन्होंने पहले मैच में चार विकेट निकाले। ओवरऑल देखा जाए तो 24 पारियों में 24 विकेट इनके खाते में शामिल है, मतलब कम से कम एक विकेट हर एक मैच में आपको देखने मिल जाता है। या फिर ऐसा होगा कि दो तीन मैचेस में जीरो देखने मिलेंगे, फिर एक मैच में आपको बल्क में दो से चार विकेट देखने मिल जाएंगे, जैसा आपने यहाँ पर ये देखा। इसके पहले यहाँ पर भी इन्होंने तीन विकेट निकाले थे और इनका एवरेज पॉइंट है लगभग 80 के आसपास। फिर है जाहिद चीमा, जाहिद चीमा इन्होंने दोनों मैचेस में मिलाकर चार विकेट निकाले हैं और इनका इकतीस पारियों में पैंतीस विकेट हैं और दो पारियों में दो बार इन्होंने ड्रीम टीम में जगह बनाई। फिर दोस्तों फैसल मोहम्मद हैं, इन्होंने तीन विकेट निकाले हैं और मात्र दो ही मैचेस खेले हैं, तीन विकेट ये निकाल चुके हैं। और लास्ट में है दोस्तों तासीर हसन, ये भी आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में नजर आएंगे। दो मैचेस में इन्होंने ग्यारह रनों का स्कोर किया है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको देखने वाली बात क्या है कि एफटी की टीम के हर एक प्लेयर ने अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। आप देखोगे इनके जो गेंदबाज हैं सभी ने विकेट निकाले हैं और जिन्हें जिन्होंने विकेट नहीं निकाले उन्होंने दोस्तों आपको बल्ले से स्कोर करके दिया है। तो कुल मिला के दोस्तों एफटी की टीम मजबूत है और ये आपको थोड़ा सा मैच को रिस्की भी बना सकती है। अब आगे बात करते हैं दूसरी टीम के बारे में, लेकिन यहाँ पर जरा हम ये भी देख लें कि कौन से गेंदबाज हैं जो अपने ओवर्स को कंप्लीट करते हैं। तो बिलाल हमीद दो मैचेस में तीन ओवर किए हैं, जाहिद चीमा चार ओवर डालते हैं, इसके बाद सिकंदर अब्बास चार ओवर कंप्लीट करते हैं। बाकी जो गेंदबाज हैं कभी एक ओवर की गेंदबाजी करेंगे तो कभी दो ओवर कंप्लीट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ से दोस्तों अगर हम बात करें अगली टीम जो कि JIB है, तो JIB की तरफ से जो पहला नाम है वो है शाहरुख नवाज़ का। शाहरुख नवाज़ दोस्तों वैसे आपके पास बैटिंग सेक्शन में ज़्यादा ऑप्शन है नहीं, तो आपको शाहरुख नवाज़ को टीम में रखना पड़ेगा ही, कम मजबूरी है आपकी, चाहे वो अच्छा करें चाहे बेकार करें। और वैसे अच्छे प्लेयर है, इक्कीस का एवरेज है, चारों बार इन्होंने ड्रीम टीम में जगह बनाई है, चाहे कुछ किया हो या ना हो, क्योंकि बैटिंग सेक्शन में ऑप्शन सिर्फ शाहरुख नवाज़ है। इसके बाद सैफ और रहमान है, इन्होंने एक मैच में अच्छा किया, फिर जीरो, फिर एक अच्छा, फिर जीरो। और देखा जाए तो इनका बावन का एवरेज है, दो पचास कर चुके हैं। और दोस्तों ये भी आपको बैटिंग सेक्शन में ही मिलेंगे, तो ये भी आपकी टीम में जगह बनाएंगे। और इन्होंने दो मैचेस में ड्रीम टीम में जगह बनाई है और तीस इनका एवरेज पॉइंट है। फिर है हसन अहमद, दोस्तों विकेट कीपर, जैसा कि मैंने आपको बताया कि सामने वाली टीम का विकेट कीपर का बैटिंग डाउन लगभग सातवें नंबर पर है, ये आएंगे नंबर तीन पर खेलने और अच्छा भी कर रहे हैं, तो विकेट कीपर में ये भी आपके लिए ज़रूरी हो गए। तो अभी की स्थिति में ये जो तीनों प्लेयर हैं ये आपकी टीम में जगह बनाएंगे। फिर नंबर चार पर बिलाल मसूद हैं। बिलाल मसूद बैटिंग करते हैं प्लस गेंदबाजी करेंगे और आपको दोस्तों ये टॉप फोर में ही खेलते हुए नजर आ जाएंगे। पिछले दो मैच इनके अच्छे गए हैं, जिसके चलते मैक्सिमम लोगों की टीम में भी आपको ये दिखेंगे, तो आपको इनको अपनी टीम में शामिल कर लेना है। इनका बैटिंग में छियालीस का एवरेज है, एक पचास है और छः पारियों में इन्होंने तीन विकेट निकाले हुए हैं। सॉरी माफ़ कीजिएगा, दस ओवर की गेंदबाजी में इनके खाते में चार विकेट शामिल है और तीन बार इन्होंने ड्रीम टीम में जगह बनाई है। फिर इसके बाद रिजवान तनवीर हैं। रिजवान तनवीर की अगर बात करें दोस्तों, इन्होंने भी एक मैच में अच्छा स्कोर किया, एक मैच में नहीं। बैटिंग अच्छी कर लेते हैं, लगभग 40 का एवरेज है, एक बार 50 से ऊपर का स्कोर है और दो पारियों में इन्होंने तीन ओवर की गेंदबाजी की जिसमें एक विकेट इनके खाते में शामिल है। हालांकि दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन में हमारे पास ऑलरेडी बहुत सारे अच्छे प्लेयर्स हैं जो अपने ओवर भी कंप्लीट कर रहे हैं, तो ऐसे में तनवीर को टीम में रख पाना थोड़ा सा हमारे लिए मुश्किल होगा। फिर आदिल अहमद हैं जिन्होंने दो मैचेस में चार रनों का स्कोर किया है। गुलाम फरीद, इन्होंने 21 पारियों में चौंसठ रनों का स्कोर किया है, साथ में 14 पारियों में 22 ओवर किए हैं जिसमें 13 विकेट इन्होंने निकाले हुए हैं। गुलाम फरीद लगातार विकेट निकालते हुए आपको नजर आ जाएंगे। इसके बाद हसन अली हैं। हसन अली के खाते में बीच में ये दो जीरो ज़रूर दिखे थे, लेकिन एक बार फिर से उन्होंने तीन विकेट निकाले। 18 पारियों में 17 विकेट इनके खाते में शामिल हैं। तीन बार ड्रीम टीम में जगह बनाई, 50 इनका एवरेज पॉइंट है। और इसके बाद रुखसार अहमद। रुखसार अहमद तैंतीस पारी छत्तीस विकेट इनके खाते में शामिल हैं और आप यहाँ पे देखेंगे सिर्फ एक ये मैच छूटा था, बाकी सभी मैचेस में इन्होंने विकेट निकाले हैं। और फिर ना दोस्तों फैसल शब्बीर। फैसल शब्बीर की अगर बात की जाए तो इनको पिछले तीन मैचेस में विकेट नहीं मिले हैं, नहीं तो दोस्तों आप देखेंगे उसके पहले भी ये तेईस विकेट निकाल चुके थे। विकेट टेकर बॉलर है, टीम में पिक किए जा सकते हैं और एक बार इन्होंने अभी ड्रीम टीम में जगह बनाई है। और लास्ट में है अली रजा कैसर, इन्होंने एक मैच खेला, एक ओवर की गेंदबाजी की जिसमें एक विकेट निकाला। इस टीम के जो मेन गेंदबाज हैं उसमें हसन अली, बिलाल मसूद और रुखसार अहमद, ये अपने ओवर्स को कंप्लीट करते हैं चाहे जैसी भी सिचुएशन हो। अब यहाँ से अगर हम दोस्तों बात करें कि कौन सी टीम ज़्यादा स्ट्रांग है, तो सीधी सी बात यह है कि दोस्तों लगभग देखा जाए तो एफटी ज़्यादा मजबूत है, लेकिन उसके बावजूद भी आप ज़्यादा बड़ा रिस्क नहीं ले सकते। तो इस मैच में आपको क्या करना है दोस्तों, वैसे मैक्सिमम फोकस करिएगा कि या तो कम इन्वेस्टमेंट के साथ में स्मॉल लीग खेलें या फिर ग्रैंड लीग में फोकस करना। खास तौर से ग्रैंड लीग पर आप फोकस करके चलेंगे दोस्तों ये मैच थोड़ा सा रिस्की बन सकता है। और इसी इन दोनों टीमों का जो सेकंड मैच होगा ना उस पर आप ज़्यादा फोकस करके खेल सकते हैं। हालांकि अभी आपको यही सलाह दूंगा कि पहले मैच में आप जीएल में ही ज़्यादा फोकस करें। और यहाँ पे देखें कैप्टन वाइस कैप्टन में ए शरीफ, इसके बाद ए अली, जेड नकवी हैं, ये तीनों बेहतर पिक है। फिर उसके बाद बी हमीद, जेड चीमा और बी मसूद को आप पिक कर सकते हो। अब चलिए दोस्तों टीम कॉम्बिनेशन की बात कर लेते हैं। और जिन लोगों ने अभी तक ये वीडियो नहीं देखा है इंडिया वेस्ट इंडीज़ का, जाकर ज़रूर देख लीजिएगा। लिंक आपको दोस्तों आपको सीधे Telegram Channel पे मिल जाएगा या फिर आप चैनल पर जाकर भी देख सकते हैं हमारे यूट्यूब। और साथ ही साथ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और फाइनल अपडेट जो कि आपको हम Telegram पर प्रोवाइड कराएंगे वहाँ पर आप मौजूद रहिएगा। अब बात करें अगर टीम की, तो दोस्तों यहाँ पे जो कॉम्बिनेशन है, एच हमद मजबूरी था, आपको पता है विकेट कीपर हमारे पास दूसरा नहीं है, ये दोनों प्लेयर हमारी मजबूरी है क्योंकि हमारे पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। फिर आते हैं सीधे ए शरीफ पे, अच्छा कर रहे हैं, कैप्टन है इस टीम के, साथ में ए अली हमारे वाइस कैप्टन है। जेड नकवी को टीम में रखा है, बी मसूद नंबर चार बैटिंग करेंगे, साथ में दो ओवर डालेंगे, इसलिए इनको टीम में रखा है। अब यहाँ से जो जीत और हार होगी आपकी वो डिपेंड करेगी आपके गेंदबाजों के ऊपर। तो यहाँ आप देखिएगा जेड चीमा और बी हमीद ये दो हमारे कंफर्म पिक में है और रुखसार अहमद और हसन अली को टीम में रखा है। अगर आपको चेंज करना चाहते हो तो आप हसन अली के स्थान पे एफटी टीम का ही कोई गेंदबाज अपनी टीम में शामिल कर सकते हो। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा है लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलेंगे आप लोगों से Telegram पर, जहां आपको फाइनल अपडेट दिया जाएगा, तो वहां ज्वाइन करना मत भूलिएगा। जय हिंद, जय भारत।